नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का unacademy पर। मैं हूं Ankit Awasthi. कैसे हैं आप? होपफुली आप सभी लोग बहुत बढ़िया होंगे, अच्छे होंगे। आइए साथियों, सेशन की शुरुआत करते हैं। कुछ विद्यार्थी कह रहे हैं यही वाला टाइम कर दो, हैं। चलिए, ये वाला टाइम अच्छा है, ठीक है, डिस्कस करेंगे। एक्चुअली क्या है कि मेरी अभी तक एक भी क्लास के बाद ब्रेक नहीं हुआ है, दस पंद्रह मिनट का ब्रेक होता है बीच बीच में, है ना। हाँ जी, हाँ, सुबह से कंटिन्यू पढ़ा रहे हैं भजन लाल। हाँ हाँ, वो बीच बीच में जो दस पांच मिनट का ब्रेक आता है उसमें नाश्ता खाना जो भी करना होता है वो उसी में हो जाता है, आप ही लोगों की तरह। ठीक है, आज गुड आज आ, बीच में क्यों किया, इसके पीछे रीजन था। एक्चुअली हो ये रहा था, आ, मतलब क्लासेस के साथ में थोड़ा सा इशू आ रहा था। आज शाम को कुछ क्लास एक और लेनी थी जो कि इसके बीच में वो हो रही थी, इसलिए मैंने इसको अभी कर लिया और एक क्लास शाम को एडजस्ट कर दी। लेकिन ये हमेशा के लिए नहीं है, फिलहाल के लिए तो आज के लिए ही है, फिर बाद में हम देख लेंगे, है ना। आइए साथियों, तो शुरू करते हैं अपने आज के सेशन को। आज के सेशन में हम क्या पढ़ने वाले हैं ये मैं आपको बता देता हूं। तो मेरे प्यारे साथियों, आज हम पढ़ने वाले हैं Solar system. क्या पढ़ने वाले हैं? Solar system. हम Solar system के अंदर आज बहुत सारी महत्वपूर्ण बातें जानेंगे और क्या इंपॉर्टेंट है वो भी मैं आपको बता देता हूं। क्यों जानेंगे ये सारी बातें? क्योंकि आजकल आप लोग देख रहे होंगे कि हर दिन किसी ना किसी सुर्खी के अंदर मार्स मिशन चला ही आ रहा है, चंद्रयान चला ही आ रहा है, है ना, होप मिशन चला आ रहा है, तो और हमारे सिलेबस का पार्ट भी है ये। तो ऐसी स्थिति में हम Solar system को आपको पढ़ाएंगे। Solar system के अंदर जो सबसे महत्वपूर्ण जानकारी आपको पता होनी चाहिए वो क्या-क्या है, पहले मैं आपको थोड़ा सा सिलेबस के बारे में बता दूं कि परीक्षाओं में क्या-क्या आता है और हमने आपके लिए क्या-क्या कवर किया है। इधर देखिए मेरे प्यारे साथियों, हमने क्या-क्या कवर किया है। इधर देखिए, हमने आपके लिए यहाँ पर Solar system के अंदर क्या-क्या आता है ये सारी बातें बताई हैं। फिर एक एक के बारे में कुछ फैक्चुअल डेटा दिया गया है। मेरे प्यारे साथियों, आप सबसे निवेदन है कि हम लोग आपको ये सारी बातें सिखाएँगे, जो समझाने की हैं वो तो सारा सिखाएँगे, लेकिन जो फैक्चुअल डेटा चीजें हैं ना, वो हम आपसे निवेदन करते हैं कि कृपया करके उन्हें आप याद रखने का स्वतः ही प्रयास करें। अर्थात फैक्चुअल डेटा से मतलब कि मैं आपको ये ना बताऊँ कि बताइए ये कितने दिन का पीरियड है, ये सब चीजें आप याद करें, है ना। और फिर कितने दिन में ये समय पूरा करता है, क्या कुछ करता है, समझाने का बहुत सारा पार्ट है जो मैं समझाऊँगा आपको, लेकिन इन सब चीजों की मुझसे एक्सपेक्टेशन कम ही रखें। कम इसलिए रखें क्योंकि जो फैक्ट्स हैं वो फैक्ट्स ही रहने वाले हैं मेरे बोलने के बाद भी और आपके पढ़ने के बाद भी। हाँ, लेकिन जो समझ की आवश्यकता जहां जहां पड़ेगी वो डेफिनेटली मैं आप लोगों को कराने वाला हूं। तो आप देखिए सारे के सारे हम लोगों ने आपके सामने सारे जो ग्रह हैं उन्हें कवर किया है, और कवर करने के बाद में फिर हमने आपके सामने इन जो पृथ्वी है उसका जो सैटेलाइट है, नेचुरल सैटेलाइट जिसे हम मून कहते हैं, <clears throat> उसके बारे में भी बताया है। फिर आपको एक्लिप्सेस के बारे में बताया है, मून के बारे में सारी जानकारियां आपको दी गई हैं, एस्टेरॉइड बेल्ट क्या होता है ये आपको बताया है। इसके साथ साथ मेरे प्यारे साथियों कॉमेट्स क्या होते हैं, मीटियोरॉइड्स क्या होते हैं, मीटियोर्स क्या होते हैं, <clears throat> इनके बारे में बताया है, अरोराज क्या होते हैं इनके बारे में आपको बताया है, ठीक है ना। फिर कुछ फैक्ट्स हैं जिनसे सामान्यतया प्रश्न पूछा जाता है। वो प्रश्न है कि भाई सबसे बड़ा प्लेनेट कौन सा है, सबसे छोटा कौन सा है, किसी को किसी अन्य नाम से जानते हैं क्या, ये तमाम बातें जो है मेरे प्यारे साथियों यहाँ पर आपको इस सेशन में बताई जाएँगी। तो अपने आप में इतना रिच कंटेंट है कि मतलब जो आप पढ़ लेंगे तो मेरा मानना है कि इसके बाद कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं रह जाएगी, है ना। <clears throat> तो शुरू करें। तो सबसे पहली और जरूरी बात आपको जो समझ में आनी चाहिए Solar system के बारे में वो क्या है, मैं आपको बताता हूं। देखिए साथियों, हाँ भाई कमेंट्स के लिए मेरे प्यारे साथियों आप लोग ज्यादा समय फोकस ना करें कमेंट्स पर, पर पढ़ाई पढ़ते करते पढ़ाई करते रहें, लास्ट में कुछ बच जाए बात जो पढ़ाने से समझ में ना आए तो वो क्लास के अंत में मुझसे पूछ लीजिएगा। साथियों होता क्या है कि जो हमारा सूर्य है ना, उस सूर्य की एक खूबसूरती है क्या कि वो अपने ही आकर्षण के भीतर बहुत सारे लोगों को चक्कर कटवाता है। एक बात बताइए, <clears throat> कोई कितना बड़ा नेता है, इस बात का अंदाजा आप किस चीज से लगाते हैं? मतलब इस, इस चीज का अर्थ थोड़ा सा यूँ समझने का प्रयास करें, कोई कितना बड़ा नेता है, अर्थात आप लोग किसी भी व्यक्ति के बड़े होने का अंदाजा, विशेष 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 रूप से हमारे भारत जैसे देश में तो किसी के पावरफुल होने का अंदाजा इस बात से लगाया जाता है कि किसी के कितने फैन हैं, कितने लोग पढ़ने वाले हैं, है ना। तो साहब आप लोग यहाँ पर मेरे प्यारे साथियों जो पीछे पढ़ने वाले लोग हैं किसी व्यक्ति के, उसी के आधार पर उसकी पावर का अंदाजा लगाते हैं। कितना ही बड़ा राजनेता हो, कितना ही बड़ा सुपरस्टार हो, कितने लोग उसके पीछे टूट के पड़ रहे हैं, उन सबको साहब आप लोग काउंट करते हैं। ऐसे ही इस ब्रह्मांड में बहुत सारे सुपरस्टार हैं। उन सुपरस्टार्स में से एक सुपरस्टार का नाम सूर्य है। उसका नाम क्या है मेरे प्यारे साथियों? उनमें से एक सुपरस्टार का नाम वास्तविकता में पता है आपको, ये तारा ही है।
और ये सच्चाई भी है कि मैं इसको सुपरस्टार बोलूं तो सही मायने में सुपरस्टार इसी का नाम भी होना चाहिए, ठीक है। तो मेरे प्यारे साथियों कि जो सूर्य नामक सुपरस्टार है, तो वो सूर्य नामक सुपरस्टार अपने चारों तरफ बहुत सारे छोटे मोटे ग्रहों को चक्कर कटाना पसंद करता है और उन्हीं छोटे मोटे ग्रहों के नाम आप यहाँ लिखे देख रहे हैं। ये साहब इसके आकर्षण में पूरे टाइम चक्कर काटते रहते हैं। अर्थात सूर्य के चारों तरफ चक्कर काटने वाले जो भी हैं वो ग्रह कहलाते हैं। अब साहब बड़ा सवाल बनता है, सर आपने बहुत बड़ा स्टेटमेंट दे दिया, आपने कह दिया कि जो भी हैं जो चक्कर लगाते हैं वो ग्रह कहलाते हैं, लाओ नामकरण कर दो, कौन कौन इसके ग्रह हैं, कौन कौन से ग्रह नहीं हैं, एक बार सर नामकरण कर दो। मैंने कहा यार ये तो मुश्किल काम बोल दिया मैंने। मैंने कहा तो एक काम करते हैं, इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन <clears throat> के द्वारा बैठ करके एक समझाइश की गई और समझाइश के दौरान ये यूनियन ये निर्णय निकाला गया कि भाई सबको हम स्टार नहीं कह सकते, हम सबको स्टार नहीं कह सकते, कुछ कानून बनाते हैं। बोले क्या कानून बनाएँगे साहब? बोले कुछ कानून बनाते हैं जिसमें हम ये डिसाइड करेंगे कि उन्हें ही ग्रह नाम दिया जाएगा या प्लेनेट नाम दिया जाएगा, जो सूर्य के चारों तरफ जब घूमे तो अपने आसपास किसी को भटकने ना दे। दोबारा सुनिए, जब सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाने के लिए घूमे तो अपने आसपास किसी और को भटकने ना दें। बोले क्यों भटकने ना दें, इसका क्या मतलब हुआ? बोले इनमें खुद की इतनी ताकत हो या तो कोई इनमें ही आकर समा जाए या फिर इनसे दूर चला जाए। बोले इसका मीनिंग समझाओ सर। मैंने कहा अभी समझाते हैं। मैंने कहा देखिए जनाब, वास्तविकता में <clears throat> Newton का मतलब आ, क्या बोलते हैं, रिलेटिविटी का जो नियम है वो यही कहता है कि अगर कोई दो वस्तु हैं, मतलब कोई भी दो भारी वस्तु हैं या फिर कोई भी दो भारी ऑब्जेक्ट्स हैं, तो उनके द्रव्यमान के कारण वो एक दूसरे को अपनी तरफ आकर्षित करते हैं। बोले सर जैसे, मैंने कहा जैसे सन का द्रव्यमान ज्यादा है, दूसरा प्लेनेट कोई और है, इन दोनों के मध्य में जो आकर्षण है वो इनके द्रव्यमान के कारण है। बोले अच्छी बात है। तो मैंने कहा ये जो द्रव्यमान के कारण एक दूसरे के प्रति आकर्षण बल लग रहा है, यही आकर्षण बल मेरे प्यारे साथियों गुरुत्वाकर्षण कहलाता है, ग्रेविटेशनल फोर्स कहलाता है। बोले सर ये तो वास्तविकता है, आपने शुरुआत में भी बताया था कि साहब किन्हीं भी दो मासेस मतलब लॉ ऑफ फोर्स है ये कि भैया अगर कोई भी दो द्रव्यमान वाली वस्तु है, अगर वो एक दूसरे के नजदीक हैं तो वो एक दूसरे को आकर्षित करती हैं, ये बात तो हम सहमत हैं। तो मैंने कहा भाई गुरुत्वाकर्षण का अर्थ होता है, अगर न्यूटन की बात हम माने तो भाई कोई वस्तु उसी के आकर्षण में आकर के उसी के ऊपर गिर जाएगी। बोले जैसे, मैंने कहा जैसे अगर कोई भी एप्पल पेड़ से गिरा तो वो जमीन पर इसीलिए गिरा क्योंकि पृथ्वी ने उसे आकर्षित कर लिया था। बोले हाँ सर ये तो बात सही है। तो मैंने कहा ऐसे ही सूर्य के चारों तरफ चक्कर अगर कोई लगा रहा है तो वो सूर्य के आकर्षण के कारण सूर्य में ही गिर जाना चाहिए और भस्म हो जाना चाहिए। बोले सर ये तो गुरुत्वाकर्षण हुआ। मैंने कहा लेकिन जो इस संताप से बच गया, जो इस टेंशन से बच गया, उसे आपने प्लेनेट नाम दे दिया। बोले अच्छा ये कहानी है। हमने कहा हाँ, अगर कोई इस सूर्य के प्रभाव से बच गया और चारों तरफ घूम भी रहा है लेकिन गिर नहीं रहा है, उसे आपने क्या नाम दिया? प्लेनेट नाम दिया। बोले सर एक बात बताइए, फिर तो ये जो खुद ग्रह घूम रहे हैं, मरकरी, वीनस, अर्थ, मार्स, ये जो घूम रहे हैं इसके चारों तरफ कोई इनमें भी तो, दोबारा सुनिएगा ध्यान से, कोई इनमें भी तो गिर सकता है। बोले इसका मतलब क्या हुआ? बोले सर अर्थ के चारों तरफ कोई ग्रह चक्कर लगा रहा था, लेकिन चक्कर लगाते लगाते संभव है कि वो इसी में गिर गया। बोलिए भाई ये भी तो संभव है कि सर कोई इसके चारों तरफ घूम रहा था, चक्कर लगाते लगाते गिर गया। मैंने कहा बिल्कुल। बोले सर गिरते होंगे क्या? मैंने कहा बिल्कुल, क्या गिरता है? मैंने कहा भाई आप बहुत बार उल्का पिंड सुनते हो ना कि साहब फलानी जगह मीटियोर गिर गया, लोनार लेक का निर्माण किसी उल्का पिंड के एस्टेरॉइड के गिरने से बना। मैंने कहा वो वही तो है। मैंने कहा आप लोग वो जो आसमान में चमकते हुए तारे देखते हो जिनमें आग लगी हुई है, पूंछ बन के घूम रहे हैं, वो क्या हैं? टूटते हुए तारे वही तो हैं, पृथ्वी में आ रहे थे, वायुमंडल के प्रभाव में जैसे ही आए आग लग गई उनमें, तो धरती तक पहुंच नहीं पाए बस। बोले अच्छा, तो इसका मतलब यह है कि जिसका प्रभाव ज्यादा है वो अपने आसपास किसी को भी आते ही भस्म कर देगा। इसका मतलब यह हुआ कि अपने आसपास का क्षेत्र खाली रखेगा। मैंने कहा एकदम समझ के सही समझ रहे हो, ये अपने आसपास का क्षेत्र एकदम खाली रखते हैं। बोले अच्छा, तो अर्थ अपने आसपास का क्षेत्र खाली रखता है। मैंने कहा बिल्कुल रखता है। मार्स भी अपने आसपास का क्षेत्र खाली रखता है। मैंने कहा बिल्कुल रखता है। और सर आसपास का क्षेत्र खाली नहीं हुआ तो? मैंने कहा बेटा तो तुम प्लेनेट नहीं फिर। अगर तुम्हारे आसपास के नेतृत्व में मामला ऐसा है कि सब लोग साथ में रह रहे हैं तो फिर आप कोई प्लेनेट नहीं। क्लियर? एक मिनट होल्ड करना। तो फिर साहब सवाल ये बनता है कि बोले सर एक बात बताइए कि ये वाली जो जगह थी आपने बताया कि कोई भी चीज यहाँ पर आई तो यहाँ पर गिरना चाहेगी। मैंने कहा बिल्कुल गिरना चाहेगी। तो बोले सर ऐसे ही यहाँ पर गिरना चाहेगी? मैंने कहा बिल्कुल गिरना चाहेगी। मैंने कहा, बोले भाई, बोले सर अच्छा एक सिंपल सा सवाल का आंसर दो। हमने कहा बताओ। बोले सर अगर कोई ऐसा है जो आसपास में मतलब इनके साथ में रह भी रहा है और गिर भी नहीं रहा है, हाँ जी, क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? तो बोले भाई फिर क्या होगा? वो तो बोले, मैंने कहा भाई वो पता है जो आसपास हैं और इसमें गिर भी नहीं रहे हैं, पता है वो क्या करेंगे? वो इस बेचारे से प्लेनेट का नाम छीन लेंगे। वो इस बेचारे से प्लेनेट का नाम छीन लेंगे। अगर कोई प्राकृतिक रूप से इनके आसपास जी रहा है और इसे इसके ऊपर गिर भी नहीं रहा है, इसका प्रभाव भी नहीं मान रहा है, तो मेरे प्यारे साथियों वो इससे प्लेनेट का नाम छीन लेंगे। बोले कैसे? मैंने कहा आइए अब मैं आपको बताता हूं। मैंने कहा आपको पता है ये जो आपको दिख रहे हैं ना यहाँ पे, बोले क्या? मैंने कहा इतने सारे छोटे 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 तारे से दिख रहे हैं आपको? बोले हाँ दिख रहे हैं। मैंने कहा भाई साहब ये सारे के सारे सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगा रहे हैं। बोले अच्छा ये सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगा, हाँ बस इनको नाम नहीं मिला। बोले कौन सा नाम नहीं मिला? मैंने कहा इनको प्लेनेट का नाम नहीं मिला, बाकी तो ये भी वैसे ही चक्कर लगा रहे हैं जैसे मरकरी, वीनस, अर्थ और मार्स लगा रहे हैं। अदरवाइज नाम रखते रखते पागल हो जाते, एक कॉलोनी बनानी पड़ जाती, पूरा देश बन जाता। बोलिए क्या आपको यह बात समझ में आ रही है? बोले अच्छा तो प्लेनेट का नाम इनको इसलिए नहीं मिला क्योंकि ये संग साथ में है। मैंने कहा बिल्कुल, ये अपना, ये आम आदमी रह गए, ये खास आदमी नहीं बन पाए।
बोले अच्छा तो ये आम आदमी ही रह गए, भीड़ में रहते हैं, खास आदमी अलग रहता है, ये तो खास आदमी है सर। हमने कहा बिल्कुल। फिर आपके दिमाग में सवाल बनेगा, बोले सर यदि ये खास आदमी है तो फिर क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? बोले सर फिर कोई और उदाहरण है इसका? मैंने कहा पता है आपको, वंस अपॉन ए टाइम चार ये वाले और चार ये वाले, आठ और एक ये वाला, नौ, कुल नौ प्लेनेट हुआ करते थे। लेकिन साथियों एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने इस प्लूटो से इसके द्वारा इसको दिया गया जो दर्जा था किसका, प्लेनेट का, वो छीन लिया। बोले नहीं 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 नहीं, ये ग्रह नहीं है। मतलब बोले इसको ग्रह का दर्जा मत दो, ये ग्रह नहीं है। बोले क्यों नहीं है? अरे बोले इसके अंदर कोई प्रभाव ही नहीं है खुद का। बोले खुद का प्रभाव नहीं है, इसका मतलब क्या हुआ? बोले ये अपने आप को ग्रह साबित करने की स्थिति में नहीं बचा। बोले अच्छा, तो इसका मतलब जब ये अपने आप को ग्रह साबित करने की स्थिति में नहीं बचा क्योंकि इसके साथ में कोई और घूम रहा है, तो अब आप देखिए प्लेनेट किसको कहा गया। प्लेनेट उसको कहा गया जो सूर्य के चारों तरफ घूमता हो। नंबर दूसरा, खुद का इतना बड़ा साइज हो कि आसपास के मामले को साफ रखे और ग्रेविटी की वजह से उसका खुद का आकार गोल का गोलाकार हो। तब जाकर के ये तीन कंडीशन पूरी होने के बाद में मेरे प्यारे साथियों इसे हम प्लेनेट कहते हैं। बोलिए क्या आपको यह बात समझ में आ रही है कि प्लेनेट शब्द कब यूज किया गया? तो मेरे प्यारे साथियों मैंने अब आपको बता दिया है कि प्लेनेट शब्द इन तीन कंडीशंस के ऊपर यूज किया गया था। कौन कौन सा? एक तो सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाता हूं, दूसरा वो खुद के ग्रेविटेशनल बल के कारण किसी और को अपने आसपास ना रहने देता हो, और खुद जो है वो गोलाकार आकृति का रहता हो, तब जाकर के आप उसे क्या कहते हैं, प्लेनेट कहते हैं। तो मेरे प्यारे साथियों जो चीज आप लोगों ने यहां देखी कि साहब हमारे पास आज कुल मिलाकर के आठ ही प्लेनेट क्यों है, नवा प्लेनेट क्यों नहीं है? क्योंकि मेरे प्यारे साथियों ये दो प्लेनेट्स एक साथ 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 घूम रहे होते हैं। बोलिए साहब, क्या आपको इतनी बात समझ में आ गई? बताइए। डन है? अच्छी बात। फिर आपके मन में एक सवाल बना, बोले सर आपने कहा अपने प्रभाव में किसी को ना रहने देता हो, सर ऐसे तो अर्थ के चारों तरफ भी मून घूम रहा है, फिर आप अर्थ को प्लेनेट क्यों कहते हो? ऐसे तो अर्थ के सामने भी प्लेनेट रहता है, तो इसे मून क्यों कहते हो? मतलब इसको वो क्यों कह रहे हो? है ना बड़ा सवाल।
प्लेनेट मत कहो। अब ध्यान सुनना साथियों, मून जो है ना वो अर्थ की परिक्रमा लगा रहा है, ना कि सूर्य की। जबकि प्लूटो जो है ये अपने साथ में जो छोटा सा पार्ट लिए घूम रहा है, ये दोनों मिलकर सूर्य की परिक्रमा लगा रहे हैं। दोबारा सुनिए, सैटर्न के चारों तरफ ये जो गैसाकार आकृति आपको दिख रही है, या फिर कोई भी मतलब किसी के पास में जो सैटेलाइट होता है, वो सारे के सारे को क्या लॉजिक है? लॉजिक ये है कि उनका जो हिस्सा है, कौन सा हिस्सा जो इसमें गिर पड़ता है, वो सैटेलाइट खुद का हो तो ठीक है, किसी और के साथ साथ यानी कि भीड़ में ना घूम रहा हो। प्लूटो में क्या हो रहा है, दो लोग ऐसे साथ साथ घूम रहे हैं जो दोनों ही सूर्य की परिक्रमा लगा रहे हैं। सूरज ने कहा कि तुम यार अपना इंप्रेशन मेरे सामने क्लियर नहीं कर पाए। बोले क्या तुमको बड़ा मानूं कि इसको बड़ा मानूं? मेरी नजर में तो तुम दोनों ही एक जैसे हो, तुम्हारे अंदर डिफरेंस होना चाहिए ना यार, लगना चाहिए कि तुमको मैं मतलब कुछ पद दे सकूं। तुम दोनों के बीच में मैं स, स, वो नहीं कर पाया। ठीक बात है? बोले ठीक है सर। तो मेरे प्यारे साथियों, यही हुआ कि जो आप लोग यहाँ पर प्लूटो को देख रहे हैं वो अपने आप को सैटेलाइट नहीं कहलवा पाया। फिर आप पूछेंगे, बोले सर एक मिनट रुकिए, ऐसे तो फिर यहाँ पर भी बहुत सारे वो लगे हुए हैं। मैंने कहा बेटा ये सब प्लेनेट की ही लाइन में लगे हुए हैं कि हमें भी प्लेनेट बना दो। बोले क्यों? बोले हम भी तो सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगा रहे हैं। मेरे प्यारे साथियों, सूर्य के चारों तरफ यहाँ भी बहुत सारे छोटे छोटे एस्टेरॉइड हैं जो चक्कर लगा रहे हैं, और यहाँ भी बहुत सारे छोटे छोटे एस्टेरॉइड हैं जो चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन ये प्लेनेट नहीं कहलाए। क्या आपको मेरी बात समझ में आई? बोले सर फिर क्यों नहीं कहलाए? मैंने कहा तीन कंडीशन है। पहली कंडीशन गोल होना चाहिए, दूसरी कंडीशन खुद की इतनी ग्रेविटी होनी चाहिए कि साहब उसके आसपास का मामला साफ हो। तो साहब यहाँ पे ना तो इनके आसपास का मामला साफ है, ना ये गोल गोल है, बस सूर्य के चक्कर लगा रहे हैं, यही एक चीज है। हाँ भाई धीरज और जो भी व्यक्ति जो अभी आए हैं, लेट तो आए हैं आप लोग, और इस समय क्लास का रीजन ये था कि मुझे शाम को कोई और क्लास मेरी पड़ गई थी, इस चक्कर में आपकी क्लास कैंसिल ना करनी पड़े, तो आज आज के लिए ये काम किया गया है।
हाँ जी, चलिए आगे बढ़े। अब सवाल बनता है, बोले सर ये आपने सही कहा कि साहब ये प्लेनेट कहलाने के लायक नहीं थे, ठीक बात है। बोले सर एक बात बताइए, अब ये जो एस्टेरॉइड बेल्ट है, इधर की तरफ कूपर बेल्ट है, इनको याद कर लेना बेटा आप, है ना, कौन कौन सा, इधर की तरफ एस्टेरॉइड बेल्ट और इधर की तरफ मेरे प्यारे साथियों कूपर बेल्ट, ये दो बेल्ट है। सर ये जो एस्टेरॉइड बेल्ट है इससे अंदर की तरफ प्लेनेट है और इसके बाहर की तरफ प्लेनेट है, कोई अंतर है क्या? मैंने कहा जी हाँ। क्या अंतर है? मैंने कहा इससे अंदर की तरफ जो प्लेनेट है मेरे प्यारे साथियों, इन्हें आप इनर प्लेनेट कहते हैं। क्या कहते हैं? इनर प्लेनेट कहते हैं। इन्हें सूर्य का तापमान तुलनात्मक रूप से नजदीक होने के कारण ज्यादा मिलता है। आई बात समझ में? और जो इस एस्टेरॉइड बेल्ट से बाहर की तरफ हैं, इन्हें आप एक्सोप्लैनेट कहते हैं या आउटर प्लेनेट या एक्सोप्लैनेट कहते हैं। तो क्या नाम निकल के आया? एस्टेरॉइड बेल्ट और कूपर बेल्ट। ठीक है, तो एक्सोप्लैनेट कौन हुए? जो एस्टेरॉइड बेल्ट से कूपर बेल्ट के बीच में रहते हैं। कॉमन सेंस कहता है कि साहब एक्सोप्लैनेट में क्या होता होगा? बोले सर तुलनात्मक रूप से सूर्य का प्रकाश कम होता होगा। बात समझिएगा, तुलनात्मक रूप से सूर्य का प्रकाश कम होता होगा। जब सूर्य का प्रकाश कम है तो तापमान कम होता होगा, तापमान कम है तो तीसरी बात, इनको सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाने के अंदर बहुत सारा समय लगाना पड़ता होगा, यानी कि इनका परिक्रमा मार्ग, अरे आप सोच के देखिए, अर्थ और मार्स के बारे में अगर हम तुलना करें तो मार्स अर्थ के तुलना में लगभग दुगना समय लगा रहा है, है ना। तीसरा, फिर ये बोले थोड़े ठंडे ज्यादा होंगे। चौथा, अगर आप ध्यान से देखें, अब देखिए मैं एक बार इरेज ऑल करता हूं फिर आपको कुछ नजर आएगा। आप नोटिस करिए, देखिए आपको बनाने की बनावट के आधार पर समझ में आ जाएगा। यहां पर मेरे प्यारे साथियों ये ज्यादा अच्छे से विजिबल हो रहे हैं आपको, आप नोटिस करिए ये ज्यादा अच्छे से आपको, यानी लगभग थ्री फोर्थ हिस्सा जो है वो तक, सलोनी हैप्पी बर्थडे बेटा, ज्यादा हिस्सा इनका विजिबल हो रहा है। लेकिन जरा आप सोच के देखिए नेपच्यून के ऊपर इसका तो बहुत मतलब पूरा आधा आधा हिस्सा भी मेरे प्यारे साथियों वो नहीं हो रहा है, है मतलब इसका तो हाफ पोर्शन भी क्या नहीं हो रहा है, विजिबल नहीं हो रहा है, हाफ से भी थोड़ा कम हो रहा है।
क्या आपको मेरी बात समझ में आई? इसका मतलब क्या निकला? इसका मतलब यह निकला मेरे प्यारे साथियों कि जितना दूर है उतना कम सूर्य का प्रकाश है, जितना नजदीक है उतना ज्यादा सूर्य का प्रकाश है, ज्यादा अच्छे से विजिबल है। कहते हैं कि दूर वाले इतने दूर हैं कि उनके बारे में यह भी नहीं पता है कि वो सॉलिड हैं अथवा गैसियस फॉर्म में हैं। यह भी नहीं पता है कि वो सॉलिड है या फिर गैसियस फॉर्म में है। क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? यहां तक की बात क्लियर हो गई? ठीक बात है। तो मेरे प्यारे साथियों, मैंने आपको प्लेनेट बता दिया। प्लेनेट के साथ साथ अब कुछ फैक्चुअल डेटा बातें भी सीख लीजिएगा। फिर इसके बाद में हम आपको ग्रहण पढ़ाएंगे, ग्रहण कैसे पड़ता है वो सिखाएंगे। इधर देखिए, कुछ फैक्चुअल डेटा है। पृथ्वी से सूर्य कितना किलोमीटर दूर है? तो 150 मिलियन किलोमीटर दूर है। पृथ्वी से मंगल कितना दूर है बेटा? पृथ्वी से मंगल कितना दूर है? मंगल आज ही पढ़ाए थे सुबह क्लास में, 55 मिलियन किलोमीटर दूर है। ठीक है ना? हाँ जी, एक विद्यार्थी पूछ रहे हैं कि कोई गया है क्या मार्स से आगे? बेटा अमेरिका वालों का वोयाज मिशन करके एक मिशन है जो इस कूपर बेल्ट को भी क्रॉस कर गया है, नासा वालों का। अपन तो अभी मार्स तक पहुंचने की बात कर रहे हैं, नासा का वोयाज मिशन है और अभी भी चले जा रहा है, वो इसको भी क्रॉस कर गया है, सबको क्रॉस करके चला गया है। कनेक्शन वनेक्शन, वोयाज वन वोयाज टू दो भेजे गए थे बेटा, वो सोलर एनर्जी से चलते रहते हैं। क्लियर है? हाँ जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये असल में इस ब्रह्मांड के परे कोई और ब्रह्मांड है या नहीं उसकी जांच के लिए गया हुआ है। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? इस ब्रह्मांड के परे कोई और ब्रह्मांड है, क्योंकि अपन ने Solar system की बात करी, इस ब्रह्मांड में Solar system यानी सौर मंडल, एक तो ये वाला सूर्य है सौर मंडल, सूर्य के चारों तरफ अपन लोग प्लेनेट बन के घूम रहे हैं, तो ऐसे तो सूर्य और भी होंगे ना, ऐसे तो सूर्य और भी होंगे, तो ऐसे सूर्य अगर कोई और भी हैं तो उनके बारे में भेजा गया है कि उनके भी फिर ऐसी ही व्यवस्था होंगी। उस, उस व्यवस्था को मेरे प्यारे साथियों ढूंढने के लिए, हाँ आगे बढ़ते हैं मेरे प्यारे साथियों। अब प्लेनेट के बारे में हमने बताया कि सूर्य का डायामीटर क्या है, सूर्य का टेम्परेचर कितना है, रोटेशन टाइम, सूर्य भी अपनी अक्ष पर घूमता है, ये बना हुआ किससे है, हाइड्रोजन, हीलियम और अन्य पदार्थों से मिला हुआ है। इसके अलावा, इसके अलावा मेरे प्यारे साथियों यहां पर मास जो है वो इसका इतना है। हेलो।
हाँ जी, तो इसके अंदर क्या है मेरे प्यारे साथियों, यहाँ पर मास जो है 1.99 इंटू वन जीरो के जी। तो यहाँ पर क्या हुआ, इधर समझते चलिएगा। तो ये सब चीजें आपको लड़नी मतलब याद नहीं करनी है, लेकिन यहाँ पर आप लोग एक चीज को और ध्यान से रखें कि ये वाली जो जगह है, इस वाली जगह पर तापमान कैसे पैदा हुआ। तापमान पैदा हुआ जब दो एटम जो है वो आपस में मिले और एक नई चीज का निर्माण किए। हाइड्रोजन हाइड्रोजन आपस में मिला और हीलियम का निर्माण किया। इस वजह से एक अभिक्रिया हुई जिसे आप न्यूक्लियर फ्यूजन की अभिक्रिया कहते हैं, जिसे आप न्यूक्लियर फ्यूजन की अभिक्रिया कहते हैं। न्यूक्लियर फ्यूजन का मतलब क्या हुआ? नाभिकीय संलयन की अभिक्रिया कहते हैं। संलयन में क्या होता है? हाइड्रोजन हाइड्रोजन के दो एटम मिलकर के हीलियम का निर्माण करते हैं। यही कारण है कि यहाँ हाइड्रोजन और हीलियम पाया जाता है, ठीक है ना। उम्मीद है आप लोगों को यह बात भी अब समझ में आ गई होगी कि यहाँ हीलियम की उपस्थिति का राज क्या है। हाइड्रोजन हाइड्रोजन के मिलने से हीलियम का निर्माण हुआ, जिससे यहाँ पर तापमान का निर्माण हुआ। साथियों, यहाँ पर नाभिकीय फ्यूजन की अभिक्रिया, नाभिकीय संलयन के कारण ही सूर्य के प्रकाश का निर्माण होता है। इसमें मेरे प्यारे साथियों, जो सूर्य के आसपास का क्षेत्र है जो हमें चमकीला दिखाई देता है, उसे हम फोटोस्फीयर कहते हैं। जो हमें लाल कलर का हिस्सा दिखाई देता है, इस लाल कलर के हिस्से को हम क्रोमोस्फीयर कहते हैं। और मेरे प्यारे साथियों, जब हम लोग कई बार वो देखते हैं, ग्रहण वगैरह देखते हैं, तो जो सूर्य का चारों तरफ का केवल पोर्शन हमें रिंग के रूप में दिखाई देता है, उसे हम कोरोना कहते हैं। तो कोरोना क्या है मेरे प्यारे साथियों? जो एक्लिप्स के दौरान इस क्रोमोस्फीयर का जो हिस्सा केवल हमें इतना इतना सा दिखाई देता है, एक रिंग बन करके, उसे हम कोरोना कहते हैं। कोरोना वायरस को इससे ना जोड़ें। अब आप लोगों को कोरोना वायरस तो अच्छे से याद रह जाएगा, लेकिन हाँ, रिजेंबल कर सकते हैं आप इसे। कैसे रिजेंबल कर सकते हैं, ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा। हाँ भाई, नासा का अभी भी है उसके साथ में, हाँ अभी भी संबंध है उसके साथ में, है ना। आज गूगल करके पढ़ लेना, वॉयजर वन के मिशन के नाम से है, मिल जाएगी। एक विद्यार्थी काफी ज्यादा क्यूरियस हो रहा है उस मिशन के बारे में। हाँ जी, तो इधर देखिए, आप इस तरफ से देख रहे हैं, आपको कुछ फ्लेयर्स किसी जैसी स्थिति दिखाई दे रही है। यहाँ पे ये फ्लेयर्स फ्लेयर्स जैसी स्थिति दिखाई दे रही है। ये जो फ्लेयर्स जैसी स्थिति यानी लपट जैसी चीजें जो निकल करके यहाँ से आ रही हैं, वो लपट जैसी चीजें ही कोरोना में भी नजर आती हैं, इसलिए वायरस का नाम कोरोना वायरस रख दिया था, ठीक है ना।
चलिए आगे बढ़ते हैं मेरे प्यारे साथियों, मतलब एक कोइंसिडेंस है, बाकी कुछ भी नहीं है। अब एक ज्योग्राफी का एक बहुत ही अच्छा कंसेप्ट है और वो क्या है वो हम आपको बताते हैं। मेरे प्यारे साथियों, ब्लैक राउंड, ब्लैक राउंड तो बेटा कहीं भी नहीं है, ये स्पॉट जरूर है जो आपको दिखाई दे रहा हो, इसे मेरे प्यारे साथियों सन स्पॉट कहते हैं। हाँ, अरे तो डायग्राम है यार, गजब ही हो यार विवेक प्रजापति, कुछ ज्यादा दिमाग नहीं लगा ले रहे हो। हाँ जी, सोलर एक्लिप्स, इसके बारे में और बैक भी आ गया, मुझे तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। ये एरीज क्या होता है? अरे ये इसी के जैसा ही कोई, अगेन ये कोई प्लेनेट नहीं है, इसके जैसा ही कोई एस्टेरॉइड बेल्ट के अंदर निकला हुआ ऑब्जेक्ट है, ठीक है। हाँ जी, चलिए तो मेरे प्यारे साथियों सोलर एक्लिप्स के बारे में बात करना शुरू करते हैं, क्या होता है। अब देखिए, हमको ये बात तो समझ में आ गई है कि सूर्य के चारों तरफ, इधर देखें आप, सूर्य के चारों तरफ मेरे प्यारे साथियों पृथ्वी चक्कर लगा रही है। इधर देखें आप, सूर्य के चारों तरफ पृथ्वी चक्कर लगा रही है प्रॉपर तरीके से। अब क्या हुआ कि जब सूर्य के चारों तरफ पृथ्वी चक्कर लगा रही है तो सूर्य और पृथ्वी के बीच में, अब ध्यान से समझना, सूर्य के सूर्य के चारों तरफ पृथ्वी चक्कर लगा रही है और पृथ्वी के चारों तरफ चंद्रमा चक्कर लगा रहा है। ये देखें आप, अगर इन दोनों के बीच में चंद्रमा आ जाए, किस किस के बीच में, सूर्य और पृथ्वी के बीच में चंद्रमा आ जाए, तो हमें सूर्य का वो वाला हिस्सा दिखाई नहीं पड़ता जो कि चंद्रमा के पीछे छुपा रह गया है, और इसे ही हम सूर्य ग्रहण कहते हैं। अब इस बात को थोड़ा सा समझने का प्रयास करते हैं, क्यों? आइए साथियों, देखिए टेक्निकली अगर आप इस बात को समझना चाहेंगे तो इसके पीछे की साइंस समझ में आ जाएगी। आप पूछेंगे कि सर फिर हमको सूर्य क्या सूर्य बड़ा है कि चंद्रमा बड़ा है, हमको फिर सूर्य दिखाई क्यों नहीं पड़ रहा? मैंने कहा चलिए अभी बताते हैं। भाई साहब आप यहाँ खड़े हो, नन्हे मुन्ने प्राणी हो, आप यहाँ खड़े हो, मून का साइज तो अर्थ से ज्यादा होता है। किसने कह दिया अंकिता? ऐसा नहीं है बेटा, आप एक मिनट के लिए रुकिए फिर बात करिए, मैं आपको बताता हूं, ध्यान से सुनिए। आप अपनी आँखों के माध्यम से कई बार सूर्य को अपनी मुट्ठी में बंद कर लेते हैं, ध्यान से सुनिएगा, आप लोगों ने अगर अभी तक इस प्रतिभा का प्रदर्शन नहीं किया है तो इस प्रतिभा का प्रदर्शन ज़रूर करें। जब सूर्य सूर्य सुबह सुबह उग रहा हो तो एक फ़ोटो तो कम से कम आपकी वो वाली बनती ही है जिसमें आपके हाथ में सूर्य हो, है ना? आप यूँ खड़े हो, कोई आपकी फ़ोटो ले रहा हो, फ़ोटो लेने वाला ऐसी फ़ोटो ले कि आपकी आंजलि में सूर्य आ गया है। कैसे? क्योंकि दूर से वो छोटा दिख रहा है, हाथ नज़दीक है, कैमरे में ये कैप्चर इजीली हो गया, है ना? कईयों ने तो सूरज को यूँ भी पकड़ के फ़ोटो खिंचवाई हुई है कि देखो मेरे हाथ में सूरज है। सनसेट पॉइंट पर और जब जहाँ सनराइज होता है वहाँ पर लोग यही सारे काम करने जाते हैं, है ना? अब अगर मैं आपसे यह कहता हूँ कि आप सूर्य के सामने, सूर्य पर ग्रहण आप भी लगाते हैं, आपने कभी नोटिस नहीं किया बस। बोले सर हमने ग्रहण कब लगा दिया सूर्य के सामने? भाई साहब जितना ग्रहण आप लगाते हैं उतना तो ग्रहण कोई लगाता ही नहीं। पर सर ऐसे मत बोलो, हमारे पापा नाराज़ हो जाएँगे। मैंने कहा भाई साहब आपके पापा मम्मी जी बिल्कुल नाराज़ नहीं होंगे, बस ध्यान से सुनते चलिए। बोले कैसे? मैं कहा तेज धूप निकलती है तो आप सूर्य को अपना हाथ दिखा करके उस सूर्य के प्रकाश को यूँ ही रोक देते हो, ओए दूर रहे। आप अपनी आँखों में सूर्य का प्रकाश नहीं आने देते। वो जो आप हाथ लगा करके सूर्य के प्रकाश को यूँ रोकते हो ना, वो जो आप हाथ लगा करके सूर्य के प्रकाश को यूँ ही रोकते हो ना, यूँ करके, बस वही तो ग्रहण है। मतलब मैंने कहा आप लोग कई बार सूर्य पे हाथ लगाते हो, फिर थोड़ा थोड़ा सा नीचे की तरफ़ करके देखते हो, तो फिर आपको सूर्य तेज चमकता हुआ दिखता है। फिर आप क्या करते हो भाई साहब, फिर आपने अपना हाथ कभी कभी पूरा हटा दिया तो एकदम सूर्य का तेज रोशनी आपके चेहरे पे आता है। हैं? होता है कि नहीं होता है? यही काम चंद्रमा कर रहा है। आपने चंद्रमा को थोड़ा दूर भेज रखा है, वो सूर्य के जितना सामने आता है चंद्र ग्रहण, सूर्य ग्रहण उतना ही बनता चला जाता है। अभी देख लो आप, आप एक बार के लिए ग्रहण ग्रहण पैदा पैदा करके देख लो, जाओ सूर्य ग्रहण दिख जाएगा। क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? एग्जैक्टली ऐसे ही पृथ्वी के चारों तरफ़ सूर्य चक्कर लगा रहा है। वो जो सूर्य चक्कर लगा रहा है, अगर आप उस सूर्य के सामने उंगली कर दिए, एग्जैक्टली जब चंद्रमा सामने चला जाता है तो चंद्रमा को, चंद्रमा तो बोले सर फिर एक बात बताओ, फिर कोरोना हमें क्यों दिखाई देता है? मैंने कहा यार फिर गजब बात कर रहे हो। अगर मान लो सूर्य के कारण आपके, आप एक बात बताओ, जब यूँ हाथ लगाते हो तो क्या पूरा सूर्य की रोशनी फोशनी सब गायब हो जाती है क्या? रोशनी तो गायब नहीं होती ना, तो फिर क्या होता है, उसके चारों तरफ़ आसपास की रोशनी तो आ ही रही होती है।
इसमें भी ऐसी ही है। चंद्रमा जब आ गया तो इसके आसपास की रोशनी आपको, चूँकि चंद्रमा गोलाकार है, एकदम गोल है, तो गोल के कारण आसपास का क्षेत्र आपको दिख रहा है, जिसको आप कोरोना कह रहे हो। क्लियर? डन। यही है मेरे प्यारे साथियों आप लोगों का सूर्य ग्रहण। उम्मीद है सभी साथियों को सूर्य ग्रहण के बारे में बात पता चल गई हो। चलिए अब फिर सवाल बनता है, सर चंद्र ग्रहण क्या होता है? चंद्र ग्रहण तो बहुत ही सिंपल चीज है। क्यों सिंपल है, मैं इसी के साथ साथ आप लोगों को चंद्र ग्रहण भी पढ़ा के सिखाई दे रहा हूँ ताकि बाद में दिक्कत ना रहे। देखो भाई, चंद्र ग्रहण में क्या होता है कि आप लोग अगर इस तरह से सोचें कि चंद्रमा, पृथ्वी और सूर्य, इनमें अगर पृथ्वी चंद्रमा और सूर्य के बीच में आ जाए तो साहब हमको चंद्रमा दिखाई देना बंद हो जाता है। कैसे? बोले सर चंद्रमा की तो खुद की रोशनी होती होगी। अरे हमने कहा नहीं भाई। बोले कैसे? मैंने कहा भाई साहब मुद्दा यह है कि चंद्रमा तो चमकता ही सूर्य के प्रकाश से है। बोले कहना क्या चाह रहे हो? मैंने कहा जनाब जो खुद के प्रकाश से समझें, जो खुद की ही मेहनत से चमके उन्हें आप स्टार कहते हो, और जो दूसरे के प्रकाश से समझे चमके उसे आप प्लेनेट कहते हो। तो बोले सूर्य क्या है? हमने कहा इसमें तो खुद की आग है। खुद की आग मतलब रामगोपाल वर्मा की आग है। इसमें हाइड्रोजन और हाइड्रोजन मिलकर के हीलियम का निर्माण कर रही है, ऊर्जा का उत्सर्जन कर रही है। तो ऐसी स्थिति में अरे भैया यहाँ क्या ही चल रहा है? खुशी निगम प्रार्थना कर रही हैं प्रिया के लिए। खुशी समय दूँगा बेटा, टाइम दूँगा तुमको उस प्रार्थना प्रार्थना करने के लिए, थोड़ा पढ़ लो अभी, समझ में नहीं आ रहा है चल क्या रहा है, है ना बेटा? कल क्लास से पहले आ जाना, फिर थोड़ा सा टाइम और दे दूँगा प्रार्थना प्रार्थना करने के लिए। समझ में नहीं आ रहा चल क्या रहा है। हाँ भाई, तो जो खुद की प्रकाश से समझे, मतलब कि भाई इनके अंदर खुद की रोशनी थी, खुद की रोशनी के कारण ये चमका चमक करके आए, है ना, तो वो क्या कहलाए? स्टार कहलाए। तो आपसे सवाल पूछा जा रहा है, पृथ्वी, पृथ्वी के ऊपर क्या आग लगी हुई है क्या जिसके कारण रोशनी निकल करके आए? बोले नहीं। तो मैंने कहा यही कारण है कि पृथ्वी खुद से नहीं चमकती है, पृथ्वी सूर्य की रोशनी में चमकती है। ऐसे ही चंद्रमा में भी कोई आग नहीं लग रही है। तो चंद्रमा जो आपको दिखाई देता है ना, वो इसलिए दिखाई पड़ता है क्योंकि चंद्रमा पर भी सूरज की रोशनी पड़ती है।
बोले, सर, चंद्रमा फिर रात को ही क्यों दिखता है? मैं कहा, भाई, वो तो सब टाइम दिखता है। अगर वो आपके क्षितिज से नीचे चला गया, भाई यहाँ पर आप थे, आप यहाँ खड़े थे, आप चंद्रमा चक्कर काट रहा था आपके, अब चंद्रमा चक्कर काट रहा था तो महीने में चौदह चौदह पंद्रह दिन तो वो दिखता रहा आपको, यहाँ से उगा, यहाँ तक तो आपको दिखा, फिर आपकी क्षितिज यहाँ तक ही तो देख पाओगे ना, आपकी भी लिमिट है, नीचे देख नहीं पाओगे तो वो जैसे जैसे नीचे की तरफ़ निकला वो आपको दिखाई नहीं दे रहा है। बात समझ में आ रही है? वो पीछे की तरफ़ चला गया इसलिए नहीं दिखाई दे रहा है, बाकी तो वो चक्कर काट रहा है, जैसे जैसे चक्कर काटते काटते वो ज़्यादा ज़्यादा ऊपर आता जाएगा, आपको दिखता जाएगा। कॉमन सेंस लगाओ, कॉमन सेंस लगाओ। ये पृथ्वी है, पृथ्वी के चारों तरफ़ यहाँ पर सूरज, ये चंद्रमा चक्कर काट रहा है बिल्कुल नज़दीक, ये देखो आप, और आप यहाँ खड़े हो, आप यहाँ पर बैठे हो पृथ्वी पे, चंद्रमा चक्कर काट रहा है। आप सोच के देखो, आपके जब बिल्कुल ऊपर ऊपर है तो आपने इसको पूर्णिमा नाम दे दिया, पूर्णिमा नाम दे दिया, ठीक है, डन। अब आपने इस चंद्रमा को थोड़ा इधर की तरफ़ भेजा तो सूरज यहाँ से रोशनी भेज रहा था, सूरज की रोशनी इसके ऊपर इस समय पर्याप्त मात्रा में आ रही थी, यहां समझो आप। फिर क्या हुआ, ये थोड़ा साइड में हुआ, ये साइड में हुआ तो सूरज की रोशनी इसके ऊपर थोड़ी सी कम होने लगी, सूरज की रोशनी कम होने लगी तो अब आपको चंद्रमा जो है वो ऐसा दिखने लगा, बोलो। फिर ये थोड़ा और साइड में आने लगा, ये यहाँ तक आ गया। फिर आपको ये चंद्रमा अर्ध चंद्राकार दिखने लगा, फिर ये इधर की तरफ़ आने लगा, आपको चंद्रमा की केवल इतनी सी चीज़ दिखाई देने लगी। फिर ये इधर की तरफ़ आने लगा, आपको चंद्रमा बिंदी जैसा दिखाई देने लगा। फिर ये यहाँ तक आने लगा, आपको तो बस भाई साहब इतना सा दिखाई दिया, ये ये यहाँ आ गया, आपकी अमावस की रात आ गई, अमावस्या आ गई, अमावस की रात आ गई। फिर चक्कर काटते हुए फिर आ रहा है ये, तो फिर आ रहा है तो फिर इधर से हल्की हल्की रोशनी आपको आने लग गई, फिर हल्की हल्की रोशनी चढ़ती हुई गई, चंद्रमा बड़ा होता जा रहा है, चंद्रमा बड़ा होता जा रहा है, चंद्रमा बड़ा होता जा रहा है, पूर्णिमा आ गई। लो, बात समझ में आ रही है? अरे पृथ्वी पे सब जगह पूर्णिमा एक साथ नहीं आती है। पृथ्वी पर अगर आप लोगों के पूर्णिमा आज है तो फिर अमेरिका में पूर्णिमा कभी बाद में होगी।
बात समझ में आ रही है बात? क्लियर? तो मेरे प्यारे साथियों, अगर गलती से, अब स्थिति क्या हुई, आप यहाँ थे, अब अच्छा, अब क्या हुआ साथियों, चंद्रमा पर रोशनी, अब पूर्णिमा वाली दिन की बात थी, पूर्णिमा थी, बढ़िया सूर्य दिख रहा था, लेकिन गलती से ऐसा हुआ कुछ समय के लिए कि पृथ्वी उस समय अपने रूट पे थी, सूर्य को क्रॉस करने के लिए निकली हुई थी। तो क्या हुआ, जब पूर्णिमा वाले दिन गलती से पृथ्वी जो है वो सूर्य के सामने आ गई, तो चंद्रमा पर एकदम अंधेरा हो गया, और वो अंधेरा ही मेरे प्यारे साथियों चंद्र ग्रहण कहलाया। चलो फिलहाल के लिए इतना, इसके बाद नेक्स्ट क्लास में पढ़ाएँगे, ठीक है? मस्त रहो, बिंदास रहो, पढ़ते रहो। ऑल द वेरी बेस्ट। कोई समस्या पानी हो तो बता दो। सन भी घूमता है, बिल्कुल घूमता है रुपेंद्र। ऋषिकेश यार सही कह रहे हो यार, भेजूँगा यार। ये टाइम अच्छा लगा आप लोगों को। हाँ एक बार वो तो इवनिंग में ही डिसाइड करेंगे, क्योंकि इस टाइम तक मेरी हालत पूरी खराब हो लेती है। इवनिंग में डिस्कस करेंगे कि कौन सा टाइम बढ़िया रहेगा, ठीक है? चलो बेटा, सी यू।